तो दोस्तों, आज है मार्च की तेरह तारीख और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बहुत ही खूबसूरत से शुभ हार श्रृंगार के पौधे के बारे में। बहुत दिन से कमेंट्स आ रहे थे कि आपके पास जो हार श्रृंगार, night jasmine या फिर पारिजात भी इसको कह सकते हैं, पारिजात के जो ये प्लांट्स रहते हैं इसकी जो ग्रोथ है वो बिल्कुल भी नहीं है। रीज़न ये रहता है ये जो प्लांट्स रहते हैं ये विंटर सीजन में डोरमेंसी में या रेस्ट के पीरियड में रहते हैं, लेकिन जैसे ही फिर से मौसम में चेंज आना शुरू हुआ, थोड़ी सी गर्मी बढ़ने लगी है। आप नोटिस करेंगे मेरे इस प्लांट ने भी अपनी सभी जगह से जो न्यू ग्रोथ है वो स्टार्ट कर दी है। ये मेरे पास जो पौधा है ये लास्ट ईयर से है और मानसून के बाद लास्ट ईयर इसने बहुत अच्छे से फ्लावरिंग भी की थी। मैंने आपके साथ जो वीडियो है वो भी शेयर की थी। ये जो प्लांट रहते हैं इनका फ्लावरिंग का जो सही समय रहता है वो मानसून के बाद का रहता है। हालांकि इस मौसम में जब गर्मी की शुरुआत होती है ये पौधे ग्रोथ तो अच्छे से करते हैं, अपने आप को बड़ा करते हैं, लेकिन फूल नहीं दे पाते। बहुत से कमेंट्स आते हैं क्या इन प्लांट्स को गमलों में ग्रो करना सही रहता है? तो बिल्कुल, ये देखिए मैंने भी इसको एक 12 इंच के गमले के अंदर ही ग्रो किया है। आप हालांकि ये जो प्लांट्स रहते हैं ये एक पेड़नुमा पौधे रहते हैं तो इनको स्पेस ज़्यादा चाहिए होता है। आप चाहें तो इन पौधों को थोड़े बड़े गमलों में ग्रो कर सकते हैं, चौदह से अठारह इंच या बीस इंच के गमलों में। सबसे पहले तो ये देखिए, ये जो प्लांट है इस समय कुछ इस तरह की कंडीशन में है। इसकी जो पुरानी पत्तियां हैं वो सर्दी के मौसम में झुलस गई थी, बिल्कुल सड़ सी गई थी कह सकता हूँ। उसके बाद नई ग्रोथ है वो बहुत हेल्दी है, तो हमें पुरानी ग्रोथ को एक तो इसकी रिमूव करना होगा इसकी नई ग्रोथ अच्छी लेने के लिए। दूसरा, ये प्लांट जो है वो डी शेप हो चुका है, इस पर मल्टीपल ब्रांचेस हमें चाहिए ताकि ये एक घना या बुशी पौधा नजर आए। तो इसकी प्रूनिंग करेंगे, प्रूनिंग किस तरह से की जाती है ये आपके साथ शेयर करूंगा। और दूसरा बात, इस पौधे को अभी मैं रिपोर्ट नहीं करूंगा। एक बात, ये जो प्लांट है इस समय पर रूट बाउंड नहीं है। दूसरा, इसको रिपोर्टिंग का सही जो समय रहेगा वो मानसून का टाइम रहेगा, क्योंकि इनकी फ्लावरिंग का जो सही समय है वो मानसून के बाद का है। इसलिए मानसून में रिपोर्ट करने पर इनकी जो रूट्स को है वो हम प्रून करेंगे, उनकी कटाई छटाई करेंगे। उस समय पर इनकी रूट्स को जो है वो एक्स्ट्रा स्पेस मिलेगा और अच्छी दोबारा से ग्रोथ निकल कर आएगी। उस समय पर रिपोर्टिंग करना सही रहेगा इनकी अच्छी फ्लावरिंग के लिए। दूसरा, इस मौसम में अगर आपके पास इन प्लांट्स के सीड्स हैं तो आप इनके सीड्स भी ग्रो कर सकते हैं, इनकी एयर लेयरिंग और कटिंग भी कर सकते हैं। इनकी कटिंग्स को ईजिली इस मौसम में ग्रो किया जा सकता है। अगर आप इनके नए पौधे तैयार करना चाहते हैं तो इस मौसम में ये आप काम कीजिए, आपको जो रिजल्ट है वो लगभग हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
चलिए सबसे पहले इस प्लांट के सीड पोड को ही रिमूव करते हैं और चेक करते हैं इसका सीड किस तरह से डेवलप हुआ है, क्योंकि ये विंटर से पहले से मेरे पास लगा हुआ ये सीड पोट है और मैं कह सकता हूँ कि अभी तक ये बिल्कुल ग्रीन कलर के अंदर ही है। मैंने आज से पहले कभी इसके जो सीड्स हैं वो ग्रो नहीं किए। तो ये देखिए सीड पोट को कुछ खोलने के बाद, ओपन करने के बाद इस तरह से इसका जो अंदर जो बीज है वो ब्राउन कलर के अंदर निकल कर आया है। तो मैं कोशिश करूंगा कि आपके साथ शेयर करने की, अगर ये सीड्स ग्रो हो पाए तो मैं आपके साथ शेयर करने की पूरी कोशिश करूंगा इस वीडियो को। ये देखिए इस तरह से जिन मेरे दोस्तों ने इसके सीड्स नहीं देखे कभी, तो ये देखिए ये इसके जो सीड्स हैं वो कुछ इस तरह से रहते हैं अंदर की साइड में। ये देखिए आपको नजर आएंगे। ये देखिए मेरे एक सीड पोड में से तीन सीड्स निकल कर आए हैं। तो ये जो सीड है ये पूरी तरह से मैं कह सकता हूँ अभी पका नहीं था, पूरी तरह से ये तैयार नहीं हुआ था, लेकिन ये जो दो सीड्स हैं ये पूरी तरह से रेडी हैं। हालांकि ये जो सीड्स हैं ये बहुत बेनिफिशियल रहते हैं, एडिबल सीड्स रहते हैं, आप इन बीजों को खा भी सकते हैं, इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स भी हैं। चलिए अब करते हैं इस पौधे की प्रूनिंग, इसको एक अच्छी शेप देने के लिए, घनी बुशी शेप देने के लिए। इसकी जो देखिए ये थिक ब्रांचेज हैं, मेन ब्रांचेज हैं, ऊपर की तरफ से इसकी हालांकि ग्रोथ विजिबल है, लेकिन मुझे बहुत बड़ा एक पेड़ नुमा ये पौधा नहीं चाहिए, इसलिए इसकी मैं नीचे की साइड से जो कटिंग है वो करूंगा। लगभग 10 से 12 इंच इस तरह से कुछ स्पेस छोड़कर बहुत से नोड एरिया है। अगर आप पास से देखेंगे, ये देखिए इसके बहुत से ये नोड एरियाज हैं जहां से इसकी नई ग्रोथ निकल सकती है और हमें मल्टीपल ब्रांचेज मिल सकती हैं। इस तरह से कुछ इसको शार्प कटर की मदद से इस तरह से आप कुछ एक ही बार में ऐसे कट कर लीजिए और इन कटिंग्स को आप पेंसिल टाइप जो थिक कटिंग्स रहती हैं, इन कटिंग्स को आप इजीली ग्रो कर सकते हैं। इसी तरह से सारे पौधे की जो कटाई छटाई है वो एक लेवल पर कुछ इस तरह से, ये देखिए इसकी ग्रीन वुड है, ये यहाँ से हम सारे पौधे की जो कटिंग है वो निकाल देंगे ताकि पौधा मल्टीपल ब्रांचेस को ग्रो करे और देखने में सुंदर भी लगे। इसी तरह से देखिए ये सभी ब्रांचेस को मैं रिमूव करता जा रहा हूँ और आने वाले टाइम में और 15 से 20 दिन में ये अपनी नई शूट्स डेवलप करेगा। कटिंग करने के बाद हमें इसकी नई ग्रोथ के लिए इस पौधे को देना है fertilizer. Fertilizer से पहले हम गमले की अच्छे से गुड़ाई कर देंगे ताकि इसके ऊपर से जितनी भी छोटी-छोटी जो रूट्स हैं वो ब्रेक हो जाएं और प्लांट अपनी नई रूट्स डेवलप भी करे। ये देखिए इसकी व्हाइट कलर में आपको नजर आएंगी छोटी-छोटी जो रूट्स हैं वो बिल्कुल हम काटते चले जाएंगे, 1 से 2 इंच जो है वो गहरी गुड़ाई कर देंगे।
अच्छे से गुड़ाई करने के बाद मैंने इसके ऊपर से दो इंच की जो सॉइल है वो निकाल ली है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे इसकी ग्रोथ के लिए नया fertilizer. Fertilizer के लिए सबसे पहले जो मैं चीज़ यहाँ पर यूज़ करूँगा ये है काउ डंग कंपोस्ट। ये डीकम्पोज्ड काउ डंग है, पुरानी सड़ी हुई गोबर की खाद। आप भी इस तरह से कोई पुरानी सड़ी हुई गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, लगभग सौ से दो सौ ग्राम। दूसरी चीज़ जो इसके अंदर मैं ऐड करने वाला हूँ इसकी पत्तियों की जल्दी से ग्रोथ के लिए, ये है मस्टर्ड केक fertilizer, सरसों की खली का जो fertilizer. एक चम्मच सरसों की खली मैं इसी के अंदर जो है वो मिक्स कर दूंगा। इससे एक तो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पौधे को अच्छे से मिलेंगे, दूसरा इसके अंदर बहुत नाइट्रोजन रहती है, वो इसकी लीव्स को फास्ट ग्रोथ देगी। दूसरी जो चीज़ इसके अंदर मैं ऐड करने वाला हूँ ये है सिंगल सुपर फॉस्फेट ssp. इसका लगभग आधा चम्मच, ये फास्फोरस का रिच सोर्स है और रूट्स को और नई स्टेम्स को निकलने में हेल्प करेगा। अगर आपके पास ये दोनों fertilizer ना हो तो इसकी जगह पर आप dap का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये हार्डी वैरायटी के प्लांट्स रहते हैं, इनके लिए डी, dap का इस्तेमाल करना भी सही रहता है। dap का इस्तेमाल जो आप करेंगे वो गमले के साइज़ के अकॉर्डिंग दस से बारह दाने, दस से बारह इंच के गमले में, जितने आपका बड़ा गमला रहेगा उस हिसाब से आप रूट्स की साइड में इस तरह से dap कुछ दाने डाल दीजिए। इसी तरह से सेम इस fertilizer को भी मैं बिल्कुल मिट्टी की साइड साइड में कुछ इस तरह से जो है वो डाल दूंगा ताकि ये नई ग्रोथ अच्छे से कर सके। Fertilizer को ऐड करने के बाद सेम पुरानी मिट्टी को हम इस तरह से ऊपर की तरफ प्लेस कर देंगे ताकि पानी के साथ हमारा जो fertilizer है वो बाहर की तरफ ना निकल पाए और अच्छे से पौधे को पानी देकर एक से दो दिन के लिए सेमी शेड में प्लेस करेंगे। उसके बाद इसको जब तक गर्मी की बहुत तेज़ धूप स्टार्ट नहीं होती इसको फुल सनलाइट में ही प्लेस करेंगे। बहुत ज़्यादा तेज़ गर्मी में इस पौधे को दोपहर की धूप से बचाकर, क्योंकि ये गमले में लगे हुए पौधे हैं, इनको दोपहर की धूप से बचाकर रखेंगे। बाकी दिन इनको पूरे जो टाइम की धूप है वो मिलनी चाहिए। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो का एंड करते हैं सुंदर से खिले हुए कैमेलिया के फ्लावरिंग प्लांट के साथ। जल्दी मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.